Progesterone महिलाओं में पाए जाने वाला एक हार्मोन होता है। यदि किसी महिला में Progesterone की कमी आ जाती है, ये ये डेवलप नहीं हो पाता है, या किसी कारण से ये हार्मोन बन नहीं पाता है, तो महिलाओं में मासिक धर्म की अनियमितता और गर्भावस्था को बनाए रखने में परेशानी का कारण बन सकता है। इसी Progesterone की पूर्ति करने के लिए आज हम susten capsule के बारे में बात करेंगे। susten capsule क्या है, इसके कंटेंट, यूजेस, डोज एवं इसके side effect के बारे में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रकाश शाक्य और आप देख रहे हैं Dr. smart health care. Progesterone एक ऐसा हार्मोन है जो महिलाओं में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। यदि किसी महिला में Progesterone की कमी आ जाती है तो उन्हें इनफर्टिलिटी, Monthly cycle जैसी प्रॉब्लम होने लगती है। इसी हार्मोन की पूर्ति करने के लिए susten capsule को हार्मोनल थेरेपी के रूप में लिया जाता है ताकि इस हार्मोन Progesterone हार्मोन की पूर्ति की जा सके। ये मेरे हाथ में susten capsule है। ये susten capsule का ब्रांड नेम दिया गया है, यहाँ पर ये बताया गया है इसमें क्या मॉलिक्यूल है। चलिए इसकी कंपनी के बारे में बात करें तो ये सन फार्मा लेबोरेटरीज लिमिटेड द्वारा बनाया गया है। चलिए इसके कंटेंट के बारे में और बात कर लेते हैं। इसके कंटेंट के बारे में बात करें तो इसमें Progesterone 200 mg होता है। ये जो मेरे पास कैप्सूल में है, कैप्सूल है, ये 200 mg का कैप्सूल है। चलिए इसकी मैन्युफैक्चरिंग, एक्सपायरी एवं MRP के बारे में और बात कर लेते हैं। इसकी मैन्युफैक्चरिंग के बारे में बात करें तो ये इसकी मैन्युफैक्चरिंग दस दो हज़ार अट्ठारह है जो मेरे पास में हो, और इसकी एक्सपायरी डेट है नौ दो हज़ार बीस। और इसकी एमआरपी के बारे में बात करें तो ये दो सौ बावन रुपये के दस कैप्सूल हैं। ये थोड़े महंगे ज़रूर आते हैं। आ, आ, ये समथिंग समथिंग पच्चीस छब्बीस रुपये का एक कैप्सूल पड़ता है। ये hormonal replacement therapy के लिए काफ़ी यूज़फुल कैप्सूल है। चलिए इसकी पैकिंग के बारे में बात करें तो इसकी ये ब्लस्टर पैकिंग में और काफ़ी खूबसूरत कैप्सूल है। ये सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल है ये, और इसकी पैकिंग तो बहुत ही अच्छी है। और इसकी पैकिंग के बारे में बात करें तो मतलब बहुत ही अच्छी पैकिंग है। चलिए इसके यूजेस के बारे में और बात कर लेते हैं। इसकी यूजेस के बारे में बात करें तो female infertility में इसका यूज़ किया जाता है। मतलब जिन महिलाओं की Pregnancy नहीं हो पाती है, Pregnancy नहीं रुक पाती है, उन महिलाओं के लिए इस कैप्सूल का यूज़ किया जाता है। किसी तरह की अबनॉर्मल यूटेरिन ब्लीडिंग हो रही हो उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हैं। किसी तरह की आपको Menopause की प्रॉब्लम है या MC नहीं आ रही है, MC किसी कारण से रुक गई है, या वह महिलाएं जो पैंतालीस साल के बाद जिनकी MC रुक जाती है, MC नहीं आ पाती है, उन महिलाओं के लिए भी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। जिन महिलाओं की Pregnancy नहीं रुक पाती, गर्भाशय बहुत कमजोर होता है या गर्भपात होने का खतरा सदा बना रहता है, या डॉक्टर को लगता है कि कहीं बच्चे का जन्म नौ माह से पहले ना हो जाए तो उस बच्चे को रोकने के लिए और सही समय पर बच्चा हो तो इस स्थिति में भी महिलाओं को डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। Pregnancy के समय किसी प्रकार की अनावश्यक रूप से ब्लीडिंग हो रही हो उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हो। एंडोमेट्रियल हाइपरप्लाजिया में इसका यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से आप इस कैप्सूल का यूज़ कर सकते हैं। चलिए इसके डोजेस के बारे में और बात कर लेते हैं। इसके डोजेस के बारे में बात करना तो उसका ओडी डोज होता है, दिन में एक बार सादा पानी या दूध से इस कैप्सूल को लेना है। ये ओरली भी होता है और वेजाइनल भी होता है। तो डॉक्टर जिस तरह से आपको प्रिस्क्राइब करें आपकी कंडीशन के हिसाब से, तो आप इस तरह इस कैप्सूल का यूज़ कर सकते हैं। चलिए इसके side effect के बारे में बात कर लेते हैं। इसके side effect के बारे में बात करें तो आपको Nousia Vomiting की शिकायत हो सकती है, सर में दर्द की प्रॉब्लम होते हो सकती है, कब्जे की प्रॉब्लम हो सकती है, पेट में दर्द की प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर चक्कर घबराहट की प्रॉब्लम हो सकती है, या कभी कभी आपको है ना चेहरे पे मुहासे पिंपल्स की शिकायत भी होने लगती है। तो इस तरह से ये इसकी side effect हो सकते हैं। वैसे तो बहुत ही कम इसके side effect देखे गए हैं नॉर्मल तरीके से, लेकिन अगर आपको किसी तरह की आपको side effect की प्रॉब्लम हो रही तो तुरंत अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। चलिए इसके सावधानियों के बारे में और बात कर लेते हैं कि किस किस कंडीशन में इस कैप्सूल का यूज़ नहीं करना चाहिए। आपको Breast feeding में इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। आप किसी प्रकार की अल्कोहल का यूज़ करते हैं या किसी प्रकार के नशे के यूज़ करते हैं, नशीला पदार्थ का यूज़ करते हैं, तो उसमें आप इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। आपको किसी प्रकार की Heart disease है, Liver disease है, किडनी से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, या फिर आपको किसी प्रकार की और अदर डिसीज़ है, allergy से संबंधित कोई डिसीज़ है, तो आप इस कैप्सूल का यूज़ ना करें। बच्चों को दूर रखें इस कैप्सूल से और Pregnancy के समय डॉक्टर की सलाह से ही इस कैप्सूल का यूज़ करें। वैसे भी बिना डॉक्टर की एडवाइस से तो किसी भी प्रकार की medicine का यूज़ नहीं करना चाहिए। आपका दिन मंगलमय हो, आप सदा खुश रहें, सदा स्वस्थ रहें। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को लाइक कर लीजिए और यदि आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि health से संबंधित वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें।